अध्याय दसवां, Mukti Ke Saadhan. मुझे याद नहीं कि ये कौन से साल की बात है, पर बड़े दिन की छुट्टियाँ थीं और अदालतें और दफ्तर बंद हो चुके थे। इन बातों को भूलने का कारण यह है कि हुजूर महाराज जी की बातें बहुत जल्दी में और बिना किसी तैयारी के नोट कर ली गई थीं। हुजूर के आराम या सुविधा का कोई ख्याल ना रखते हुए लोग किसी भी समय आ जाते थे। हुजूर भी इतने दयालु थे कि वे तुरंत उनसे मिलने नीचे आ जाते और बड़े प्रेम के साथ उनके सवालों का जवाब देते। बेवक्त आने वाले लोगों में अधिकतर नए जिज्ञासु हुआ करते थे, जो लाहौर, अमृतसर और कश्मीर जाते समय घंटे दो घंटे के लिए डेरे में रुक जाया करते थे। खास तौर पर एक दिन की बात मुझे याद है, जब हुजूर महाराज जी सुबह से दोपहर तक बाहर से आए हुए लोगों के साथ बातें करते रहे और दोपहर का भोजन भी दो बजे ही ले सके। जैसे ही भोजन करके उठे कि फौजी अफसरों की एक टोली आ गई और हुजूर के दर्शनों की प्रार्थना की। मैं उनसे माफी मांग ही रहा था कि हुजूर खुद बाहर आ गए और थोड़ी देर आराम करने की मेरी प्रार्थना को उन्होंने अनसुनी कर दिया। उन अफसरों ने भी हुजूर से कुछ आराम करने की विनती की, पर वे ना माने। उन्होंने सबको बुला लिया और बड़े उत्साह के साथ उनके सवालों का जवाब इस ताजगी के साथ देने लगे, मानो रात भर आराम करके अभी उठे ही हों। ऐसे मौकों पर जब हम उनसे कुछ आराम करने की जिद करते तो वे जवाब देते, ये तो मेरे सतगुरु द्वारा दी गई ड्यूटी है, इससे मैं जी नहीं चुरा सकता। इसीलिए ये बातें जल्दी जल्दी में नोट की गई हैं। तारीख, महीने और दूसरी बातों को लिखने का समय ही नहीं मिलता था और ना मैंने उस समय इसकी जरूरत ही समझी। इसके बावजूद भी जब कभी मैंने अपनी याददाश्त से कुछ तारीख वगैरह लिखने की कोशिश की तो कामयाबी नहीं हुई। इसलिए मैंने तारीख देने का विचार ही छोड़ दिया और कुछ दिन बाद मुझे तारीख वगैरह देने की जरूरत ही महसूस नहीं हुई। हुजूर महाराज जी की बातें क्या समय या काल की सीमा से पार नहीं हैं? अपनी छुट्टियों का कुछ समय डेरे में बिताने के लिए कुछ लोगों का एक दल वहाँ आया था। उसमें राय साहब रणजीत गोपाल, जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जालंधर थे, वहाँ के मशहूर फौजदारी वकील सरदार साहब केसरा सिंह, पंडित केवल कृष्ण बैरिस्टर जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर थे, तथा जालंधर के कुछ और सज्जन भी थे। राय साहब रणजीत गोपाल तो सत्संगी थे, बाकी लोग सत्संगी नहीं थे, पर आजकल के पढ़े लिखे लोगों की तरह वो लोग भी परमात्मा क्या है और मरने के बाद क्या होता है आदि के बारे में कुछ जानने को उत्सुक थे। लेकिन शर्त ये थी कि इसमें उन्हें मेहनत और तकलीफ ना उठानी पड़े। राय रणजीत गोपाल ने हुजूर से उन सब का परिचय कराया।
जालंधर के एडवोकेट सरदार भगत सिंह, सरदार जगत सिंह, जो बाद में हुजूर महाराज सरदार बहादुर बने, और राय साहब मुंशी राम, जो पंजाब के डिस्ट्रिक्ट एवं सेशंस जज थे और बाद में हुजूर महाराज जी के सेक्रेटरी बने, और इनके साथ मैं भी वहाँ मौजूद था। ये सत्संगी हर छुट्टी को, चाहे वो एक ही दिन की क्यों ना हो, डेरे आया करते थे। जब हुजूर सबकी राजी खुशी के समाचार पूछ चुके तो सरदार केसरा सिंह ने बातचीत शुरू की और पूछा, परमार्थी ज्ञान प्राप्त करने के लिए जिज्ञासु को किस ग्रंथ का अध्ययन करना चाहिए? हुजूर महाराज जी ने पूछा, अभी तक आपने कौन सी पुस्तकें पढ़ी हैं? मैंने गीता का अंग्रेजी अनुवाद पढ़ा है। हुजूर ने फिर पूछा, क्या आपने श्री गुरु ग्रंथ साहब को भी पढ़ा है? उन्होंने जवाब दिया, जी नहीं, मैंने केवल श्री गुरु ग्रंथ साहब के कुछ अंश भाइयों से सुने हैं। इसकी भाषा इतनी कठिन है कि आसानी से समझ में नहीं आती। हुजूर ने सुझाव दिया, तब आप सुखमनी साहब पढ़ें, ये आसान और सरल है, और वैसे तो श्री गुरु ग्रंथ साहब का भी काफी अंश बहुत आसान है। यहाँ पंडित केवल कृष्ण बोले, किताबें तो आखिर किताबें ही होती हैं, चाहे वे कितनी ही धार्मिक और प्रेरक क्यों ना हो। असल में जरूरत तो एक ऐसे पहुँचे हुए और सिद्ध पुरुष की है जिसके शरीर के रोम रोम से रूहानियत की किरणें बिखर रही हों। राय रंजीत गोपाल ने कहा, प्रोसिक्यूटर साहब, इतने बड़े सत्य को आपने किस खूबसूरती के साथ कहा है। मैं नहीं जानता था कि आप एक छिपे हुए ज्ञानी हैं। मौलाना रूम ने फरमाया है कि संतों के पास एक क्षण का बैठना वर्षों की प्रार्थना और तपस्या से कहीं बेहतर है। सरदार केसरा सिंह ने कहा, असली समस्या तो मन को वश में करने की है। महाराज जी ने फरमाया, मैं इस विषय में आपको बड़े बड़े संतों के कथन सुनाता हूँ। हमारे शरीर में मन का ठिकाना आँखों के पीछे तीसरे तिल में है। मन यहीं से शरीर के नौ दरवाजों से संसार में चारों ओर फैलता है। जब तक हम मन की फैली हुई तवज्जो को बाहर से समेटकर वापस इसी जगह ना ले आएँ, तब तक मन को काबू करना मुश्किल है। लोगों ने इसे वश में करने के लिए कई तरीके अपनाए, लेकिन पूरी तरह असफल रहे। हुजूर ने सरदार भगत सिंह को शब्द की महिमा के शब्द में से गुरु अर्जुन देव का पाठ पढ़ियो और वेद विचारियो पद पढ़ने को कहा। इस पुस्तक में हुजूर महाराज जी के द्वारा श्री गुरु ग्रंथ साहब में से चुने गए शब्दों का संग्रह है। सरदार भगत सिंह ने पूरा शब्द पढ़कर सुनाया।
सोरठ महल्ला पंजवां। पाठ पढ़ियो और वेद विचारियो, निवल भुअंगम साधे। पंच जना सियु संग ना छुटकयो, अधिक अहम बुध बाधे। प्यारे इन विधि मिलन ना जाई, मैं किए कर्म अनेका। हार परयो Soami के द्वारे, दीजै बुद्ध विवेका। मोनी भइयो करपाती रहियो, नगन फिरियो बन माही। तट तीरथ सब धरती भ्रमियो, दुबिदा छुटकै नाही। मन कामना तीरथ जाए, बसियो सिर करवत तराए। मन की मैल ना उतरे ए बिद, जे लख जतन कराए। कनिक कामिनी हैवर गैवर, बहु विधि दान दातारा। अन्न वस्त्र भूमि बहु अर्पे, ना मिलिए हर द्वारा। पूजा अर्चा बंदन दंडवत, खट करम रत रहता। हऊ कऊ करत बंधन में परया, ना मिलिए ए जुगता। जोग सिद्ध आसन चौरासी, ए भी कर कर रहया। वड्डी आरजा फिर फिर जन्मै, हर सिउ संग ना गहया। राज लीला राजन की रचना, करया हुक्म अफारा। सेज सोहनी चंदन चोआ, नरक कोर का द्वारा। हर कीरत साध संगत है, सिर करमन के कर्मा। कहो नानक तिस पयो परापत, जिस पूरब लिखे का लहना। तेरो सेवक ए रंग माता, पयो कृपाल दीन दुख पंजन, हर हर कीर्तन ए मन राता। शब्द पढ़ लेने के बाद हुजूर महाराज जी ने फरमाया कि इस पद में गुरु अर्जुन देव उन सब तरीकों और साधनों का वर्णन करते हैं जो प्राचीन काल से मन को बस में करने के लिए अपनाए जाते रहे हैं और साथ ही उनके परिणामों का भी जिक्र करते हैं। एक एक करके वे इन साधनों की निरर्थकता पर प्रकाश डालते हैं। अंत में गुरु साहब कहते हैं कि इनमें से किसी भी साधन के द्वारा ना मन पर काबू पाया जा सकता है और ना वासनाओं को दूर किया जा सकता है। राय साहब रणजीत गोपाल बोले, मैं पिछले सात आठ साल से गीता के दूसरे अध्याय का पाठ करता आ रहा हूं, लेकिन मेरी आंखें आज खुली हैं और मुझे अपनी बेवकूफी पर ताज्जुब हो रहा है, क्योंकि मैं मान बैठा था कि इस पाठ से ही मुझे मुक्ति मिल जाएगी। सिख वकील साहब ने कहा, हुजूर, मैं रोज सुबह जपुजी साहब का पाठ करता हूं, क्या इससे मुझे कुछ लाभ नहीं होगा? हुजूर ने पूछा, आप कितने दिनों से ये पाठ करते आ रहे हैं? वकील साहब ने जवाब में कहा, चौदह साल की उम्र से, यानी पिछले ग्यारह साल से। महाराज जी ने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, अपनी भक्ति और प्यार के लिए आप बधाई के पात्र हैं। लेकिन आइए अब इसके गुणों पर शांतिपूर्वक स्पष्ट रूप से विचार करें।
सब धर्म ग्रंथों का, चाहे वे अपने धर्म के हों या दूसरे धर्मों के, समान आध्यात्मिक लक्ष्य और महत्व है। यहां हम किसी खास धर्म या व्यक्ति की बात नहीं कर रहे हैं। मान लें, एक ईसाई रोजाना एक घंटा बाइबल पढ़ता है या एक बौद्ध प्रातःकाल बड़े प्रेम से अपने धर्म ग्रंथ का पाठ करता है। लेकिन इन ग्रंथों को पढ़ने का उद्देश्य क्या है? यही कि इनमें हमारे लिए जो बातें लिखी हैं, जो हिदायतें दी गई हैं, हम उन पर अमल करें और उनका फायदा उठाएं। अगर आप किसी ग्रंथ को केवल एक बार ही पढ़ते हैं, लेकिन उसे अच्छी तरह से समझ लेते हैं और उसकी हिदायतों का पालन शुरू कर देते हैं, तो उसको पढ़ने का असली उद्देश्य पूरा हो जाता है। अगर आप किसी ग्रंथ को बिना समझे बूझे बार बार तोते की तरह रटते जाएंगे और उसमें जो लिखा है उस पर अमल नहीं करेंगे, तो उससे कोई लाभ नहीं होगा। ऐसा पढ़ना तो सिर्फ रूढ़ी या रस्म को निभाना होगा। वकील साहब बोल उठे, लेकिन करते तो सब लोग यही हैं। हुजूर ने फरमाया, यही तो आश्चर्य की बात है। ये तो वैसी बात हुई कि जैसे पेट का दर्द दूर करने के लिए डॉक्टर के लिखे नुस्खे को बार बार पढ़ते जाना, लेकिन दर्द उस समय तक नहीं जाएगा जब तक आप उस नुस्खे के अनुसार दवा बनाकर उसे डॉक्टर की हिदायत के अनुसार नहीं लेंगे। एक आदमी कश्मीर जाने के लिए वहां की गाइड बुक या मार्गदर्शिका खरीद लेता है और केवल उसको पढ़ता ही रहता है, जाने के नाम पर एक कदम भी नहीं उठाता, तो क्या वो कश्मीर पहुंच जाएगा? वकील साहब ने पूछा, तो क्या फिर धर्म ग्रंथों को पढ़ने का कुछ फायदा ही नहीं? हुजूर ने जवाब दिया, नहीं, कुछ फायदा तो है ही। इनको पढ़ने से मन का झुकाव भक्ति की तरफ होता है और परमात्मा से मिलने की इच्छा पैदा होती है। लेकिन हमें यहीं नहीं रुक जाना चाहिए। ग्रंथ हमें मालिक से मिलने का रास्ता बताते हैं, मार्ग में आने वाली रुकावटों का वर्णन करते हैं और उन्हें दूर करने के उपाय भी बताते हैं। ग्रंथों को रचने वाले महात्मा ये भी बताते हैं कि मन को वश में करने के लिए उन्होंने क्या उपाय किए। जैसे अभी जो आपने शब्द सुना है उसमें गुरु अर्जुन देव जी अपने अनुभवों का जिक्र करते हैं। अगर हम उनके अनुभवों से लाभ उठाने और उन पर अमल करने के बजाय केवल इस पद का पाठ ही करते रहें, तो मेरे ख्याल से परमात्मा की प्राप्ति में कोई प्रगति नहीं कर सकेंगे। इस पर राय साहब रंजीत गोपाल बोले, गुरु नानक देव जी खुद फरमाते हैं कि कोई चाहे महीनों, सालों और सारी जिंदगी ही क्यों ना पाठ करता रहे, केवल एक साधन यानी सुरत को शब्द से जोड़ना ही कारगर होता है, बाकी सब बेकार है।
हुजूर महाराज जी ने कहा, बात तो यह है कि धर्म ग्रंथों का केवल पाठ ही कोई खास महत्व नहीं रखता। गुरु अर्जुन देव साहब फरमाते हैं कि जिज्ञासुओं ने बड़े ध्यानपूर्वक वेदों को पढ़ा, कुंडलिनी योग साधा, उसके साथ की अन्य क्रियाएं जैसे धौती, नेति, बस्ती और न्यौली आदि भी की, लेकिन इनसे काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार और सांसारिक पदार्थों का मोह नहीं गया। अगर धर्म ग्रंथों का पाठ ही मोक्ष दिला सकता था तो रावण को मोक्ष क्यों नहीं मिला? वो तो वेदों का बड़ा भारी टीकाकार पंडित था। आप सब जानते हैं कि उसका चरित्र कैसा था। अब भी हर साल रामलीला में उसका पुतला जलाया जाता है। लोग समझते हैं कि धर्म ग्रंथों को पढ़ने और तीर्थों और नदियों में स्नान करने से उनके पाप धुल जाते हैं। परंतु यदि वे गहराई से विचार करें तो उन्हें मालूम होगा कि पापों के धुलने की बजाय पापों के समूह में एक पाप और जुड़ गया है। खुद को दूसरों से ज्यादा विद्वान, पवित्र और धर्मात्मा समझने के अभिमान और अहंकार का पाप। लेकिन गुरु अर्जुन देव जी सिर्फ इतना ही कहकर चुप नहीं रहे। वे आगे कहते हैं कि लोगों ने मौन भी धारण किया। वे बस्ती छोड़कर जंगलों में रहने लगे, वहां दिगंबर होकर घूमते रहे, अपना सब कुछ त्याग दिया, करपात्री बन गए, यानी हाथों में ही खाते पीते रहे, बर्तन का प्रयोग नहीं किया, फल फूलों पर ही गुजारा किया, सब तीर्थों की यात्रा की, बर्फीले पहाड़ों पर गए, पवित्र नदियों में स्नान किया, काशी में जाकर करवत के नीचे अपने दो टुकड़े भी करवा लिए। लेकिन इन सबसे भी उनके अंदर की आंखें ना खुली। काशी में एक बड़े मंदिर में एक आरा यानी करवत था और ये माना जाता था कि उससे अपने आप को चिरवाने से मनुष्य जिस इच्छा को लेकर अपनी बलि देता था वो पूर्ण होती थी। क्या लोगों ने आरे से अपने दो टुकड़े करवाए? हे ईश्वर, कितनी निर्दयता है! वकील साहब हैरानी के साथ बोल उठे। सरदार केसरा सिंह बोले, और कितनी बड़ी नासमझी। हुजूर ने फरमाया, मुक्ति पाने के लिए लोग बेशुमार तकलीफें बर्दाश्त करते हैं, पर इन सब का नतीजा क्या होता है ये आप खुद ही देख सकते हैं। नौजवान वकील ने पूछा, लेकिन हुजूर, नेक नियत से की गई इन तपस्याओं का कुछ फल तो होता ही होगा। हुजूर महाराज जी ने उत्तर दिया, बेशक इन तपस्याओं के फलस्वरूप वो किसी धनी परिवार में जन्म पाता है, राजा बनता है या कोई बहुत बड़ा नेता अथवा अमीर व्यापारी बनता है।
हो सकता है कि वो युगों तक स्वर्ग के सुख भोगता रहे, लेकिन परमात्मा की प्राप्ति इन साधनों से नहीं होती। गुरु अर्जुन देव जी यहाँ उन सब साधनों और काया क्लेशों का वर्णन करते हैं जो लोगों ने मन को बस में लाने के लिए किए, और अंत में कहते हैं कि इन सबसे उन्हें कोई सहायता नहीं मिली। सरदार केसरा सिंह ने फिर पूछा, मन को वश में करने के लिए गुरु साहब खुद कौन से उपाय बताते हैं? हुजूर ने जवाब में फरमाया, वे कहते हैं कि जब इन सब साधनों से जो आमतौर पर परमात्मा को पाने के लिए किए जाते हैं, वे परमात्मा को ना पा सके तो वे गुरु के चरणों पर गिर पड़े और सतगुरु ने उनको अनहद शब्द, हरि कीर्तन या दिव्य धुन का मार्ग दिया। यही सब संतों का मार्ग है। हर एक देश के संतों ने हर युग में इसी मार्ग को अपनाया है। मुसलमान संत इसे निदाए आसमानी या सुल्तान उल अज़कार कहते हैं। प्राचीन ऋषियों ने इसे आकाशवाणी कहा है। ईसाई महात्मा इसे वर्ड या लॉगोस कहते हैं। ये एक ऐसी मधुर धुन है कि आत्मा इसे एक बार सुन लेती है तो उसका सब कीच और मैल उतर जाता है। महाराज जी, क्या कोई ऐसी खास निशानी है जिससे हम संतों को पहचान सकें? हुजूर ने जवाब दिया, हां, ऐसी पहचान है जरूर, लेकिन एक पहुँची हुई आत्मा ही उन्हें जान सकती है। एक क ख ग की श्रेणी में पढ़ने वाला बच्चा किसी कॉलेज के प्रिंसिपल के ज्ञान की, जो कि एमए या पीएचडी है, था नहीं लगा सकता और ना ही उसे समझ सकता है। सरदार केसरा सिंह ने कहा, श्री गुरु ग्रंथ साहब में गुरु को परमात्मा का स्वरूप ही माना गया है और उनके प्रति वैसी ही भक्ति और वही आदर प्रकट किया गया है। लेकिन गुरु गोबिंद सिंह जी फरमाते हैं, जो कोई मुझे परमात्मा कहेगा वो सीधा नरक में जाएगा। मैं तो परमात्मा का एक बहुत अदना या तुच्छ सेवक हूँ और इस संसार के नाटक देखने चला आया हूँ। तो श्री गुरु ग्रंथ साहब और गुरु गोबिंद सिंह साहब की वाणियों में ये अंतर क्यों है? हुजूर ने उत्तर दिया, किसी संत ने अपने बारे में कभी नहीं कहा कि वो कुल मालिक है। उन्होंने हमेशा अपने आप को परमात्मा का दास या सेवक ही कहा है। असल में वे तो सच्ची नम्रता की मूर्ति होते हैं और नम्रतावश ही ऐसा कहते हैं। उनके इन कथनों से उनकी शान और महिमा जरा भी नहीं घटती। गुरु नानक देव जी कहते हैं, कहो नानक हम नीच करम्मा। तो क्या हमें उनके शब्दों का अर्थ ज्यों का त्यों ले लेना चाहिए? पलटू साहब फरमाते हैं, जीवन भर मैंने पाप ही पाप किए हैं।
लेकिन ऐसा नहीं है। इन कथनों से उनकी नम्रता और दीनता प्रकट होती है। सच्ची नम्रता केवल संतों में ही मिलती है। दुनियादार लोग तो नम्रता और दीनता का अर्थ ही नहीं समझते। हालाँकि संत अपने आप को दास कहते हैं, पर जानने वाले कहते हैं कि वे कुल मालिक ही होते हैं। सरदार केसरा सिंह ने कहा, हुजूर, जब हम डेरा पहुँचे तो एक आदमी कबीर साहब का पद गा रहा था कि मेरा गुरु परमात्मा से भी ज़्यादा प्यारा है। राय साहब रणजीत गोपाल ने बताया, हुजूर, ये तो कबीर साहब का वो मशहूर दोहा था, गुरु गोबिंद दो खड़े काके लागों पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोबिंद दियो बताए। हुजूर ने कहा, ये तो सेवक का अपने गुरु के प्रति कृतज्ञता और प्रेम प्रकट करने का तरीका है। सरदार केसरा सिंह ने पूछा, क्या परमात्मा के लिए मनुष्य रूप में अवतार लेना संभव है? हुजूर महाराज जी ने फरमाया, इसमें असंभव क्या है? जब भी परमात्मा इस संसार में आता है और वो आता ही है तो हमेशा मनुष्य के रूप में ही आता है। अगर वो फरिश्ते या देवी देवता के रूप में आए तो ना हम उसे देख सकेंगे और ना ही वो हमसे बातें कर सकेगा। गाय, पशु पक्षी आदि तो हर तरह से हमसे नीचे हैं, वे हमें उपदेश नहीं दे सकते। इसलिए मनुष्य का रूप धारण करके ही वो इस संसार में आकर मनुष्य से बातें कर सकता है, उसे समझा सकता है। केवल मनुष्य ही मनुष्य को ज्ञान दे सकता है। जब भी ज़रूरत पड़ी, परमात्मा हर देश, हर काल में मनुष्य के रूप में प्रकट होता रहा है और हमेशा होता रहेगा। सरदार केसरा सिंह ने कहा, संतों को पहचानने के लिए कुछ लक्षण या चिन्ह तो होने चाहिए। हुजूर हंसे और बोले, नहीं, ये ज़रूरी नहीं है। जिन जीवों के लिए वे आते हैं, वे जीव आसानी से उन्हें पहचान लेते हैं। सरदार केसरा सिंह ने फिर पूछा, तो परमात्मा ने अपने आप को मनुष्य की आँखों से छिपा क्यों रखा है? हुजूर महाराज जी ने मुस्कुराते हुए फरमाया, परमात्मा कभी उस मनुष्य से छिपा नहीं जो असली माने में मनुष्य है। लेकिन क्या हम वास्तव में मनुष्य हैं? हम तो एक बेहतर दर्जे के दो टांग वाले जानवर हैं, जिनमें अन्य जानवरों की बनिस्बत थोड़ी सी बुद्धि अधिक होती है। असली मनुष्य तो वो है जिसने अपनी मूल सत्ता को वापस पा लिया है, जिसने उस दौलत को खोज लिया है जिसे मालिक ने उसी के लिए उसके शरीर में संभाल कर रखा है। हम तो अपने शरीर और मन के बल पर ही नाचते रहते हैं। हमारे अंदर ऐसी चेतन सत्ता और आंतरिक शक्तियाँ हैं जो सोई पड़ी हैं। जब उन्हें जगा लिया जाएगा, तभी मनुष्य वास्तव में पूर्ण मनुष्य बनेगा।
पूर्ण मनुष्य वही है जो इस भूमंडल से लेकर चेतन मंडल तक सब कुछ देखता है। परमात्मा उससे छिपा नहीं है। मनुष्य जितना अधिक इस आंतरिक चेतनता को जगाएगा, उतना ही अधिक वो सच्चा मनुष्य बनता चला जाएगा। सरदार केसरा सिंह बोले, ये तो निर्विवाद और स्पष्ट मालूम देता है। पंडित केवल कृष्ण ने कहा, हमारे लिए तो ये सब कुछ एक पहेली है। इस पर महाराज जी बोले, हां, लेकिन ऐसी पहेली जिसका हल निकाला जा सकता है। असलियत तो यह है कि हमने कभी इस पहेली को हल करने की कोशिश ही नहीं की। परमात्मा तो खुद पवित्रता और अच्छाई का खजाना है, फिर महाराज जी उसकी सृष्टि में पाप कैसे पैदा हुआ? राय रंजीत गोपाल ने कहा, बुराई नाम की चीज का अस्तित्व मनुष्य के अपने दृष्टिकोण से ही है। पूर्णता के दृष्टिकोण से देखें तो अपूर्णता नाम की कोई वस्तु है ही नहीं, बुराई है ही नहीं। परंतु तुलनात्मक दृष्टि से देखें तो बुराई और पाप एक दर्दनाक सच्चाई है। लेकिन विश्व के संचालन में बुराई का भी एक महत्वपूर्ण योग है। केवल कृष्ण ने प्रश्न किया, हुजूर, बुराई और पाप की उत्पत्ति कहां से हुई? हुजूर ने जवाब दिया, हर चीज परमात्मा से ही पैदा हुई है। क्या पाप भी? हां, छाया, परछाई और रात का अस्तित्व किससे है? सूरज से। पंडित केवल कृष्ण ने बड़ी उत्सुकता से पूछा, क्या वास्तव में शैतान या संतजन जिसे काल कहते हैं होता है? हुजूर ने कहा, निस्संदेह होता है। परमात्मा ने उसे क्यों बनाया? हुजूर ने जवाब दिया, हमारी भलाई के लिए। इसका होना बहुत जरूरी था। सांप का जहर दूसरों के लिए जहर है, उसके खुद के लिए नहीं। नौजवान वकील ने पूछा, हुजूर, स्त्री के आकर्षण और प्रेम से कैसे बचा जाए? हुजूर महाराज जी ने जवाब दिया, प्रेम और काम वासना में आकाश पाताल का अंतर है। प्यार ऊपर की ओर उठाता है और काम नीचे की ओर घसीटता है। प्रेम आत्मा का स्वभाव है, वासना इंद्रियों का। प्रेम वो अलौकिक भाव है जो मालिक की मेहर से ही प्रकट होता है। वासना गंदी गलियों की गणिका है जिससे हर नेक और परमार्थी पुरुष को बचना चाहिए। हम इन बातों की असलियत को नहीं समझ पाते हैं। अगर हम रोजाना इस बात पर विचार करने में समय दें तो हम वासना के मोहपाश से बच सकेंगे। राय साहब रणजीत गोपाल ने कहा, हुजूर, मौलाना रूम फरमाते हैं कि जिसे दुनिया इश्क कहती है वो बहुत ज्यादा गेहूं खाने की गर्मी से पैदा होता है।
हुजूर महाराज जी ने फरमाया, हमारी आंखों पर मोह और वासना का पर्दा पड़ा हुआ है। वे उस अनमोल हीरे, उस कोहिनूर को नहीं देख सकती जो इस देह रूपी तिजोरी में बंद है। अगर हम मिट्टी और चमड़े से बनी इस देह से ऊपर उठकर देखने की कोशिश करेंगे तो हमें परमात्मा की अलौकिक पुत्री आत्मा दिखाई देगी जो इस काया रूपी नगरी में रहती है। कितने शर्म की बात है कि देह रूपी मैला पर्दा जो चिथड़ों से बना हुआ है, मनुष्य को इतना अंधा कर देता है कि उसे अपने अंदर छिपे हुए तेजस्वी सूर्य की चमक दिखाई ही नहीं देती। सरदार केसरा सिंह बोले, लकड़ी की चौखट हमारा ध्यान खींच लेती है और हम उसमें जड़ी अद्भुत तस्वीर की अलौकिक सुंदरता को समझ नहीं पाते। हम केवल कागज की पुड़िया की ओर ही निहारते रहते हैं, उस रत्न को नहीं जिसे जौहरी ने उस पुड़िया में लपेट रखा है। पंडित केवल कृष्ण ने पूछा, महाराज जी, परमात्मा ने इस संसार की रचना क्यों की? हुजूर ने जवाब दिया, हमारी भलाई के लिए। पंडित जी ने फिर कहा, शास्त्रों का कथन है कि यह सब उसकी लीला है, तमाशा है। महाराज जी ने जवाब दिया, हर बात में कोई मकसद होता है। परमात्मा कोई काम अकारण नहीं करता। इसी समय रावलपिंडी और पेशावर की ओर के कुछ सत्संगी आए, हुजूर के चरणों में माथा टेका और बैठ गए। हुजूर ने हर एक से उसके परिवार का कुशल मंगल पूछा। उसके बाद उन्होंने हुजूर को रेलगाड़ी में हुई एक नौजवान की दुखद मृत्यु का हाल सुनाया। जल्लो स्टेशन में एक नवविवाहित दंपत्ति गाड़ी में चढ़े और बुटारी रेलवे स्टेशन पर पति अपनी पत्नी के लिए कुछ मिठाई और फल लेने के लिए उतरा। ठेले वाले के पास पांच रुपए की रेजगारी नहीं थी, इसलिए वो टिकट घर रेजगारी लेने के लिए चला गया। इसी बीच गाड़ी चल पड़ी। नौजवान ने हाथ में फल लिए हुए चलती ट्रेन में चढ़ने की कोशिश की तो उसका पैर फिसल गया, वो गाड़ी के नीचे आ गया और उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े हो गए। बेचारी लड़की की अभी अभी शादी हुई थी और वो पहली बार ससुराल जा रही थी। वो पर्दानशीन थी, उसे ये भी मालूम नहीं था कि उसे कौन से गांव जाना है। केवल वो इतना ही बता सकी कि पहली यात्रा में उसने लुधियाना पर एक दूसरे स्टेशन के लिए गाड़ी बदली थी, जहां से उसके पति का गांव पांच मील था। पंडित केवल कृष्ण बोल उठे, हे भगवान, इस दुनिया में कैसा कैसा दुख दर्द है। हुजूर महाराज जी ने कहा, मुसलमान संतों ने इस संसार को दर अल्ब मुसाइब यानी मुसीबतों का घर कहा है। क्या इस संसार में कभी किसी ने सच्चा सुख पाया है? सरदार केसरा सिंह ने इस बात का विरोध किया। हुजूर, हम ये नहीं कह सकते कि इस संसार में दुख ही दुख है। यहां सुख और दुख दोनों इकट्ठे मिलते हैं। कुछ लोग यहां वास्तव में बहुत सुखी हैं।
हुजूर ने उत्तर दिया, आप इंद्रियों के क्षण भंगुर सुख को ही सच्चा सुख समझ बैठे हैं। मौत, बीमारी, बुढ़ापा, अनिश्चित भविष्य या दुर्घटना आदि का डर हमेशा मनुष्य के सिर पर मंडराता रहता है। कहीं बेटे की मौत का डर खाए जा रहा है, कहीं खुद पर या पत्नी पर बीमारी हमला कर रही है, तो कहीं व्यापार में घाटे का डर बना हुआ है। इन सब के होते हुए आप अपने आप को सुखी कैसे कह सकते हैं? अस्पतालों में जाकर देखिए लोग कैसे तड़प रहे हैं। आप रोज अदालतों में देखते हैं लोग किस बुरी तरह से लड़ रहे हैं। फौजदारी मुकदमे चल रहे हैं, जेल आदि सख्त सजाएं हो रही हैं, गरीब कर्जदारों के खिलाफ डिक्रियां हो रही हैं, उनकी जायदाद नीलाम की जाती है और उनके बीवी बच्चों को बेघर बार कर दिया जाता है। अगर आप इन सब बातों को नजरअंदाज भी कर दें तो भी इस बात को नहीं भुला सकते कि हर इंसान को एक दिन जरूर मरना है। मनुष्य को सच्चा और स्थायी सुख तभी मिल सकता है जब वो अपना रुख परमात्मा की ओर करे। वही सच्चे सुख का स्रोत है। जिस पदार्थ से इस संसार की रचना हुई, नाश और मौत उसका स्वभाव है। फिर आप यहां स्थायी सुख की आशा कैसे कर सकते हैं? आप दुनिया के सुखी से सुखी व्यक्ति से भी मिलें, उसके दिल में भी आप एक निराशा, उदासी, अकेलेपन या खिन्नता की भावना पाएंगे। ये बेचैनी आत्मा के अपने मूल परमात्मा से बिछड़ने के कारण है। ये बूंद की वापस समुद्र में समा जाने की तड़प है। सरदार केसरा सिंह बोले, महाराज जी, मैं जानता हूं कि सिर्फ बहस करने या बाल की खाल निकालने से कोई फायदा नहीं, लेकिन फिर भी मेरे मन में ये सवाल बार बार उठता है कि परमात्मा ने सृष्टि की रचना क्यों की? उसने सचखंड से हमें नीचे क्यों भेजा? उसने इस संसार में इतने दुख क्यों पैदा कर रखे हैं? हुजूर ने फरमाया, मैं डॉक्टर जॉनसन से आपको एक कहानी सुनाने के लिए कहूंगा जो कुछ दिन पहले मैंने उन्हें सुनाई थी। ये शायद आपको पसंद आएगी। डॉक्टर जॉनसन एक अमेरिकन सत्संगी थे जो आकर डेरा में बस गए थे। बातचीत के समय वे भी धीरे से आकर एक कोने में बैठ गए थे। वे मुस्कुराए और बोले, ये बड़ी मनोरंजक कहानी है और इस शंका का समाधान भी करती है। मैं शायद इसे इतने अच्छे ढंग से ना सुना सकूं जैसे महाराज जी ने सुनाई थी, फिर भी कोशिश करूंगा। कहानी एक अंधे के बारे में है जो कि एक गहरे कुएं में गिर पड़ा था। उस रास्ते से एक मनुष्य निकला।
उसने अंधे आदमी की हालत पर दया करके उसे कुएं से निकालना चाहा। उसने एक लंबा रस्सा कुएं में डाला और अंधे से कहा कि इसे पकड़ लो ताकि मैं तुम्हें बाहर खींचकर निकाल लूं। अंधे आदमी ने रस्सा पकड़ने के बदले उस मनुष्य से व्यर्थ के सवाल जवाब करना शुरू किए कि इतने गहरे कुएं में मैं कैसे गिरा? आप मुझे क्यों निकालना चाहते हैं? क्या इसमें आपका कोई निजी स्वार्थ है? लोग कुएं क्यों बनाते हैं? सबसे पहला कुआं किसने बनाया? इसका क्या भरोसा कि मैं फिर से कुएं में नहीं गिर पड़ूंगा, वगैरह वगैरह। उसके बेवकूफी के सवालों से उस दयालु मनुष्य का धैर्य टूट सा गया। फिर भी उसने बड़ी शांति से जवाब दिया कि आपका भला इसी में है कि आप इस समय तो रस्से को पकड़कर ऊपर आ जाएं और उसके बाद आप आराम से चाहे जितने समय तक इन सब हालात पर विचार करते रहें। लेकिन उस अंधे आदमी ने फिर वे ही बातें छेड़ दी और रस्सी वाले से पूछा कि ये क्या बात है कि मैं तो कुएं में गिरा, तुम नहीं गिरे? उसने कहा कि भाई, मैं कामकाजी आदमी हूं और मुझे दूसरे बहुत से जरूरी काम करने हैं, इसलिए आप जल्दी से रस्सा पकड़कर बाहर नहीं निकलेंगे तो मुझे आपको यहीं छोड़कर चले जाना पड़ेगा। उस अंधे आदमी ने कहा, अच्छी बात है, लेकिन आप पहले ये तो बताइए कि ये कुआं कितना गहरा है और ये कब और क्यों बना? उस भले आदमी ने कहा, ये कुआं इतना गहरा है कि तुम्हारे जैसे अनेकों की ये कब्र बन सकता है। इतना कहकर वो चला गया। अंधे आदमी की इस बेवकूफी पर सब लोग हंस पड़े। इस पर हुजूर ने कहा, क्या हम सब ऐसा ही नहीं कर रहे हैं? वास्तव में हमारी बुद्धि और तर्क हमारे छुटकारे के मार्ग में बहुत बड़े रोड़े बन जाते हैं। पंडित केवल कृष्ण ने पूछा, हुजूर, ये बिल्कुल सही है, मगर एक सवाल हमेशा मुझे परेशान करता है। क्या सब कुछ पहले से ही सुनिश्चित है या हम सब कुछ अपनी मर्जी से घटा बढ़ा सकते हैं? क्या हमारी अपनी स्वतंत्र इच्छा भी होती है? हुजूर ने फरमाया, ना तो पहले से ही सब कुछ तय है और ना हम हर एक बात में अपनी मर्जी चला सकते हैं। एक समय था जब हमारी अपनी स्वतंत्र इच्छा थी, हम जैसा चाहते वैसा कर्म कर सकते थे। हमने कर्म किए और उन कर्मों का एक नतीजा निकला और वो नतीजा ही हमारा प्रारब्ध बन गया। हम उससे बच नहीं सके। हमने फिर कर्म किए, पर इस बार हमारी स्वतंत्र इच्छा पर पुराने कर्मों का असर पड़ा और हमारे कर्म हमारे पिछले कर्मों के फल के अनुसार हुए।
इन कर्मों से फिर भाग्य बना और उसके फलस्वरूप हमारी इच्छानुसार कर्म करने की स्वतंत्रता कम हो गई। हम लाखों वर्षों से कर्म करके उनके फलों का अंबार लगाते जा रहे हैं। कर्मों के फल और प्रतिफल की ये कड़ी हमारा अमिट प्रारब्ध बन गई है। हमारा शरीर, मन, बुद्धि आदि इसके द्वारा बनते हैं और ये हमें एक खास मार्ग पर चलने को मजबूर करते हैं। हमारे पिछले कर्मों से हमारी आज की ज़िंदगी बनती है और हमारे आज के कर्मों से आगे की ज़िंदगी बनेगी। जो हमने पिछले जन्मों में बोया है, उसे आज काट रहे हैं और जो हम आज बो रहे हैं, उसे भविष्य में काटेंगे। इस समय हम दो तरह के कर्म कर रहे हैं। पहला, नए कर्म, जिन्हें क्रियमाण कर्म कहते हैं, और दूसरा, प्रारब्ध, जो कि पिछले कर्मों का फल है। दोनों कर्म साथ साथ चलते हैं। अब आप खुद ही फैसला कर सकते हैं कि हम कहाँ तक स्वतंत्र हैं और कहाँ तक भाग्य की जंजीर से बंधे हुए हैं। जिसे हम भाग्य कहते हैं, वो हमारे पिछले कर्मों के फल के सिवाय और कुछ नहीं है। हमने ही ये भाग्य बनाया है और हम ही अपना आगे का भाग्य बनाने में निरंतर लगे हुए हैं। हम जो भी कर्म करते हैं, किसी इच्छा या कामना के वशीभूत होकर करते हैं। ये इच्छाएँ ही हमारे अगले जन्म की बेड़ियाँ बन जाती हैं। इसलिए इनसे मुक्ति या छुटकारे का केवल एक ही रास्ता है कि हम इच्छा रहित यानी निष्काम कर्म करें। हम अनासक्त भाव से कर्म करें और उनके फल के बारे में कोई इच्छा ना रखें। तन, मन, धन, स्त्री, बच्चे आदि सबको परमात्मा की ओर से सौंपी गई धरोहर या अमानत समझें और अपने आप को उनका अमानतदार मानकर कर्म करें। यानी आप खुद को उस मालिक का एजेंट समझकर कर्म करें। एजेंट के सब कार्यों की ज़िम्मेदारी उसके मालिक की होती है। एजेंट किसी नफे नुकसान का भागीदार नहीं होता। तकलीफ़ तो तब होती है जब हम अमानत में खयानत करने लगते हैं। राय रणजीत गोपाल के एक संबंधी श्री माथुर ने कहा, लेकिन हुजूर, निष्काम कर्म करना तो सतगुरु की दया मेहर के बिना संभव ही नहीं है। हुजूर ने उत्तर दिया, सतगुरु की दया मेहर तो कदम कदम पर ज़रूरी है, लेकिन फ़िक्र ना करें। सत्संगी के अंतर में बोया हुआ नाम का बीज एक ना एक दिन ज़रूर उगेगा। संसार की कोई ताकत उसे नष्ट नहीं कर सकती। सच्चे सतगुरु से नामदान पाया हुआ जीव एक दिन अवश्य सचखंड पहुंचेगा। पंडित केवल कृष्ण बोले, महाराज जी, गुरु का आसरा लेना क्या मनुष्य की कमज़ोरी या बुजदिली की निशानी नहीं है? मनुष्य को अपनी मुसीबत का सामना आप ही करना चाहिए, अपनी लड़ाई आप ही लड़नी चाहिए। एक सरल हँसी से हुजूर का चेहरा खिल उठा। उन्होंने कहा, अपने मन, अपनी बुद्धि और इच्छाओं को किसी दूसरे की इच्छा पर छोड़ देने के लिए तो बड़ी मजबूती और बहादुरी चाहिए पंडित जी।
अगर आप आंतरिक रूहानी सफर अकेले शुरू करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन जो अंतर में आने वाली कठिनाइयों और रुकावटों को जानते हैं, उनकी राय कुछ और ही होगी। क्या हम दुनिया की लड़ाइयों में दूसरों की मदद नहीं मांगते? बगैर मददगार के, बिना रहनुमा के आप अंदर के सफर में एक कदम भी नहीं उठा सकते। अगर आपको गुरु शब्द पसंद नहीं तो आप उसे गुरु ना कहें, उसे अपना मित्र कह लें, साथी कह लें, चाहे तो दास या सेवक भी कह लें, परंतु जो कोई भी परमात्मा की खोज में अंदर जाना चाहेगा उसे एक मार्गदर्शक की जरूरत पड़ेगी ही। और जो अंदर का सफर करना ही नहीं चाहता वो गुरु के बारे में जो चाहे राय बना सकता है, उसके फैसले पर किसी को क्या ऐतराज होगा। पंडित केवल कृष्ण ने पूछा, महाराज जी, मनुष्य को मौत के लिए क्या-क्या तैयारियां करनी चाहिए? महाराज जी ने जवाब दिया, ये तैयारी तो पूरी जिंदगी का काम है। मनुष्य को ऐसी जिंदगी बितानी चाहिए जिससे मौत का डंक निकल जाए, ताकि मरते समय वो मौत से डरे नहीं, बल्कि उसे खुशी से गले लगा ले। एक फारसी संत कहते हैं, क्या तुम्हें अपना जन्म काल याद है? उस समय सब खुशियां मना रहे थे और तुम रो रहे थे। अब इस तरह से जिंदगी बसर करो कि मौत के वक्त सब रोवें और तुम खुशी मनाओ। पंडित केवल कृष्ण ने फिर पूछा, मरते समय मृत्यु का आनंद लेने के लिए मनुष्य को क्या करना चाहिए? हुजूर ने उत्तर दिया, पंडित जी, आपने बहुत ही सुंदर शब्द का प्रयोग किया है, लेकिन वास्तव में जिसने जीवन का सच्चा आनंद नहीं लिया वो मौत का सच्चा आनंद भी नहीं ले सकता। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं, अंत समय को पास आते जानकर जो मनुष्य अपने नौ द्वारों से ध्यान निकालकर मन की फैली हुई वृत्तियों को आंखों के बीच में एकाग्र करेगा, वो परमानंद को प्राप्त करेगा। राय साहब रणजीत गोपाल ने कहा, लेकिन हुजूर, जब तक कोई जिंदगी भर इसका अभ्यास ना करे तो क्या मौत के समय यह संभव हो सकेगा? हुजूर ने समझाया, मृत्यु का वक्त इतना तकलीफ का होता है कि बड़े बड़े पैगंबर भी उससे घबराते हैं। सहजोबाई कहती हैं कि मृत्यु के समय इतनी पीड़ा होती है जितनी कि एक साथ दस हजार बिच्छुओं के डंक मारने से होती है। अब आप ही सोचिए कि इतने बेहद दर्द के समय कोई व्यक्ति अपने मन को एकाग्र कैसे कर सकता है, अगर उसने जीवन भर अभ्यास के द्वारा इस एकाग्रता की क्रिया को सिद्ध ना कर लिया हो। राय रणजीत गोपाल ने शिकायत की कि जब भी वे भजन में बैठते हैं उन्हें नींद बहुत सताती है।
हुजूर ने कहा, हाँ राय साहब, अभ्यास की सफलता के मार्ग में तीन रुकावटें हैं। निद्रा भी इनमें एक है। बाकी दो हैं आलस्य और प्रमाद। आलस्य सुस्ती को और प्रमाद लापरवाही को कहते हैं। राय साहब ने शिकायत की, हुजूर, इन तीनों ने मेरे ऊपर कब्जा कर रखा है। हुजूर महाराज जी ने फिर दोहराया कि निद्रा, सुस्ती और लापरवाही एक अभ्यासी के सबसे जबरदस्त शत्रु हैं। महाराज जी, इनसे कैसे छुटकारा पाया जाए? राय साहब रणजीत गोपाल ने फिर पूछा। हुजूर ने जवाब दिया, अभ्यास के समय जब नींद या ऊंघ आने लगे तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। भजन में सफलता के लिए आपको क्या करना पड़ता है? आप अपनी तवज्जो को सब इंद्रियों से समेटकर आंखों के बीच में इकट्ठा करते हैं। अब सोचिए कि जब आपको नींद आने लगती है तब क्या होता है? उस समय भी आपकी तवज्जो सब ओर से सिमटकर आंखों के बीच में आ जाती है, लेकिन उस समय उसका झुकाव नीचे की ओर कंठ में होता है। अब नींद के द्वारा ये जो सिमटाव होता है उसका आपको फायदा उठाना चाहिए। इस समय आप अपने ध्यान को आंखों के बीच स्थिर रखें और तीसरे तिल में जाने की कोशिश करें। नींद तभी आती है जब हमारी तवज्जो आंखों से फिसलकर कंठ चक्र में आ जाती है। यही ध्यान जब आंखों के नीचे बाहर निकल आता है तो जागृत अवस्था आ जाती है। आप उसे नीचे या बाहर मत जाने दीजिए। अपनी तवज्जो को निद्रा और जागृत अवस्था के बीच की हालत में स्थिर रखिए। तब आप देखेंगे कि आपका ध्यान अंतर में तीसरे तिल की ओर जा रहा है। राय साहब ने कहा, आलस्य तो आत्मा की स्थायी या गहरी नींद के समान है। हुजूर महाराज जी ने फरमाया, इसका भी इलाज हो सकता है। सुस्ती अक्सर ज्यादा खाने से आती है। सत्संगी को कम खाना और कम सोना चाहिए। भजन का सबसे बड़ा शत्रु प्रमाद है। इस पर आपको खुद ही काबू पाना है। दृढ़ संकल्प ही सत्संगी को झकझोर कर इस प्रमाद से छुड़ा सकता है। हर रोज सुबह अपने इस संकल्प को दोहराते रहिए कि मुझे रोज भजन में पूरा समय देना है और इस निश्चय को नियत समय से निभाइए। अपने मन से कह दीजिए कि जब तक वो रोज भजन नहीं करेगा तब तक उसे भोजन नहीं मिलेगा। हर सुबह हमें मालिक की दया मेहर के बदले में ये भजन की भेंट देनी चाहिए। राय साहब ने कहा, मेरा सबसे बड़ा दुश्मन तो नींद है।
हुजूर महाराज जी ने समझाया, नींद पर दूसरे साधनों से भी काबू पाया जा सकता है। सिमरन को मन से ना करके जबान से शुरू कर दें। जैसे कि आप किसी से बातें कर रहे हों, पर जबान से सिमरन ज़ोर से ना हो। ऐसे सिमरन के समय आपकी आवाज़ केवल आपको ही सुनाई दे, किसी दूसरे को नहीं। इससे नींद दूर हो जाएगी। और अगर इससे भी काम ना चले तो उठ जाइए और हाथ मुँह धो लीजिए और कुछ देर टहलिए या अपने कमरे में टहलते हुए सिमरन करने लग जाइए। पर इन सब बुराइयों या उपद्रवों की असली दवा तो बराबर अभ्यास करने का हमारा अपना दृढ़ संकल्प ही है। हुजूर ने आगे फरमाया, इस प्रश्न पर हम एक और तरह से भी विचार करें। मान लें कि आप अपने किसी अफसर के सामने खड़े हैं। अगर उसने आपको कोई फ़र्ज़ पूरा ना करने पर जवाब तलब के लिए बुलाया है तो क्या उस समय आपको नींद आएगी? या मान लीजिए कि किसी मरीज़ से डॉक्टर कह देता है कि आप इस संसार में कुछ और घंटों के ही मेहमान हैं, तो क्या मरीज़ को नींद आएगी? अभ्यास के समय हम इसीलिए सो जाते हैं कि हमें मौत का डर नहीं, जो एक दिन अवश्य आएगी, या नींद हमें इसलिए आती है कि हम ये महसूस नहीं करते कि हम मालिक के शहनशाही दरबार में खड़े हैं, जो हमारा सबसे बड़ा अफसर है। अगर हमें मालिक का जरा भी डर या प्यार हो तो नींद नहीं आएगी। हमेशा याद रखें कि मृत्यु चली आ रही है और हमें बेकार खोए हुए एक एक सांस का हिसाब देना पड़ेगा। एक सत्संगी ने कहा, हुजूर, सुबह तीन बजे उठना तो बड़ी कठिन बात है। महाराज जी ने फरमाया, अगर सुबह जल्दी उठने में आपको दिक्कत महसूस होती है तो अपनी सुविधा के अनुसार आप और कोई समय भजन के लिए निकाल सकते हैं, पर प्रातःकाल का समय सबसे अच्छा है। राय साहब ने अर्ज़ की, महाराज जी, मन को वश में करना तो बहुत मुश्किल है। हुजूर ने जवाब में फरमाया, मन से नहीं कहने की आदत डालें। पहले उसे आप छोटी छोटी बातों को मानने के लिए मजबूर करें, फिर धीरे धीरे मन आपकी बड़ी से बड़ी बात को मानने लगेगा। उन्होंने शिकायत की, हुजूर, मन हम पर इस कदर हावी हो चुका है कि हमारे लिए उसे अपनी मनमानी करने से रोकना असंभव है। हुजूर ने कहा, नहीं, असंभव सही लफ्ज नहीं है। आप कठिन ज़रूर कह सकते हैं। आप मन पर काबू पाने के लिए इस प्रकार शुरुआत करें। मान लें कि आपको बड़ी ज़ोर की प्यास लगी है और आप पानी या दूसरी कोई चीज़ पीना चाहते हैं। गिलास भरकर आप सामने मेज पर रख लें और अपने मन से कहें कि ये पानी तुझे दस मिनट बाद मिलेगा। आप पानी दस मिनट बाद पिएँ।
मेरे ख्याल से ऐसा करना तो आपके लिए आसान होगा। उस सत्संगी ने स्वीकार किया, हाँ, ये तो आसानी से किया जा सकता है। हुजूर ने कहा, ये मन पर आपकी विजय है। मान लीजिए आपको मिठाई बहुत पसंद है और आपने खाने के लिए एक टुकड़ा उठाया है। आप उसे डिब्बे में रख दें और मन से कहें कि ये पांच मिनट बाद मिलेगा और पांच मिनट तक उसे ना खाएं। इस प्रकार मन पर आपकी छोटी छोटी विजय धीरे धीरे मन को पूरी तरह से काबू पाने में मदद देगी। इसके बाद मन को वश में करने की दूसरी कोशिशें भी कर सकते हैं। दिन भर में कम से कम एक ऐसा अच्छा काम जरूर करें जो आपके मन को अच्छा ना लगता हो। थोड़े दिन के अभ्यास के बाद आपको ऐसे नतीजे देखने को मिलेंगे कि आप ताज्जुब में पड़ जाएंगे। उसी सत्संगी ने कहा, कभी कभी तो ऐसा होता है कि भजन सिमरन पर बैठते समय मन भजन सिमरन करने से साफ इनकार कर देता है। महाराज जी ने फरमाया, ऐसी हालत में भी मन के साथ कुछ समझौता किया जा सकता है। बजाय दो घंटे या ज्यादा बैठने के मन से कहें कि वो एक आध घंटा ही बैठे। इतना हो जाने पर धीरे धीरे समय बढ़ाते जाएं। कभी कभी मन को जिद्दी बच्चे की तरह मनाना पड़ता है। नियत समय के अतिरिक्त हर रोज सोने से पहले सिमरन के लिए आधा घंटा दें। इसे रोज की आदत या नियम बना लें। नियमितता से बहुत सफलता प्राप्त होती है। श्री माथुर ने कहा, हुजूर, सांसारिक झगड़े झंझटों में रहते हुए आध्यात्मिक अभ्यास सफलतापूर्वक करते रहना मुश्किल है। इस पर हुजूर ने जवाब दिया, संतमत जिंदगी की सच्ची रहनी सिखाने वाला एक अमली स्कूल है। ये संसार की सब जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए परमात्मा की प्राप्ति का मार्ग है। जब आप संसार के संबंधों को और लेन देन के असली रूप या भेद को समझ लेते हैं, तब उन्हें निभाते हुए रूहानी अभ्यास करना आसान हो जाता है। दो बातें हमेशा याद रखें। पहली बात है मौत। ये ना भूलें कि यहां हमें हमेशा के लिए नहीं रहना है। आज नहीं तो कल हमें इस दुनिया को जरूर छोड़ना पड़ेगा। जिंदगी भर पच पच करके जो कुछ भी हमने जमा किया है, सब यहीं छोड़ जाना होगा। और दूसरी बात, हमारे मनुष्य जन्म का असली उद्देश्य वो नहीं है जिसमें हम अपना कीमती वक्त बर्बाद कर रहे हैं, बल्कि कुछ और ही है। अपनी जिंदगी के असली उद्देश्य पर विचार करने के लिए कुछ समय निकालें। मैं कौन हूं और क्या हूं, कहां से आया हूं, इस मनुष्य जीवन का क्या मकसद है, इसका अंत क्या होगा, इसका सबसे अच्छा उपयोग क्या हो सकता है। श्री माथुर ने कहा, हुजूर, मुझे आपकी दया मेहर की जरूरत है, इसके बिना कुछ भी संभव नहीं।
हुजूर ने उत्तर दिया, संत तो दया के स्वरूप होते हैं। उनकी अपार दया, कृपा और करुणा को कोई बिरले ही समझ सकते हैं। अपने धाम की परम शांति और आनंद को छोड़कर संत इस दुख दर्द और शोक संताप से भरे संसार में क्यों आते हैं? कश्मीर जैसे ठंडे और सुहावने प्रदेश में रहने वाला व्यक्ति क्या गर्मी के मौसम में तपते हुए रेगिस्तान में आकर बसना पसंद करेगा? पर संत इस पृथ्वी पर आकर जो कष्ट उठाते हैं, उसकी तुलना में ये कश्मीर वाला उदाहरण तो कुछ भी नहीं है। वे अपने परम आनंद के पवित्र देश को छोड़कर इस गंदगी, संताप और झूठ से भरी दुनिया के कैद खाने में आते हैं। वे केवल हम लोगों के उद्धार के लिए इस जड़ संसार में मनुष्य देह धारण करके कष्ट उठाने आते हैं। हमें इस अज्ञान, अंधकार तथा मृत्यु के लोक से उबार कर वापस अपने धाम, अनंत सुख और सच्चे आनंद के लोक में ले जाने के लिए ही वे ये हाड़ मांस का मैला चोला धारण करते हैं। वे केवल हमें अपने असली घर का रास्ता ही नहीं दिखाते, बल्कि हमारे कर्मों के भारी बोझ को भी अपने सिर पर ले लेते हैं और हमें रूहानी मंडलों पर पहुंचाते हैं। संत परमात्मा के ही रूप होते हैं। वे अपनी ऊंची रूहानी ताकत से हमारी आत्मा को जगाते हैं और हमें रूहानी मंडलों में जाने योग्य बनाते हैं। ऐसा कोई माई का लाल है जो बिना सतगुरु की मदद के केवल अपनी ही कोशिशों से मन और माया की जंजीरों को तोड़कर सचखंड पहुंच जाए? राय रणजीत गोपाल बोले, वास्तव में संत हमारे सबसे बड़े हितैषी हैं। हुजूर महाराज जी ने आगे फरमाया, सतगुरु का अपने शिष्य के साथ संबंध असीम प्यार का संबंध है। संसार के किसी भी संबंध और किसी भी रिश्ते से उसकी तुलना नहीं की जा सकती। हमारे रिश्तेदार तो हमें कभी न कभी आगे या पीछे छोड़कर चले ही जाते हैं, पर सतगुरु कभी नहीं छोड़ता। मृत्यु के बाद भी वो हमारे साथ रहता है। इस संबंध का गुरु रामदास जी ने कितना सुंदर वर्णन किया है। वे कहते हैं, जैसे एक मां बच्चे को जन्म देकर उसे बड़े प्यार और हिफाजत से पालती है, हमेशा घर और बाहर उस पर नजर रखती है, ठीक समय पर उसे खिलाती पिलाती है और हर समय उसे प्यार करती है। इसी तरह सतगुरु अपने शिष्य को परमार्थी प्यार में पालते और संभालते हैं। जब हुजूर चुप हुए तो पंडित केवल कृष्ण ने कहा, महाराज जी, हम आपके दर्शन के लिए यहां आने की साल डेढ़ साल से कोशिश करते आ रहे थे, पर कुछ ना कुछ रुकावट आ ही जाती थी। ऐसा क्यों हुआ? महाराज जी का मुख एक मीठी हंसी से चमक उठा।
उन्होंने फरमाया, आप ठीक कहते हैं, दुनिया में एक ऐसी विरोधी ताकत भी है जिसे हम काल कहते हैं। ये त्रिलोकी का Soami है। ये नहीं चाहता कि कोई भी जीव सतगुरु से मिले। ये जीव को संतों से दूर रखने के लिए कुछ भी कर सकता है। काल और सतगुरु के काम एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न हैं। संत आत्माओं को इस दुनिया के जेल खाने से छुड़ाने के लिए आते हैं। काल इस जेल खाने का जेलर है। वो नहीं चाहता कि उसका जेल कभी खाली हो। इसलिए वो हर एक आत्मा को इस कैद में रखने के लिए संतों से ज़बरदस्त लड़ाई करता है। पंडित केवल कृष्ण गंभीरता से बोले, ये सही मालूम देता है। राय रंजीत गोपाल ने पूछा, हुजूर, क्या सतगुरु जिन्हें नाम देते हैं, उन सब शिष्यों के पापों का बोझ अपने ऊपर ले लेते हैं? हुजूर ने जवाब दिया, हाँ, जिन्हें वो नाम देता है, उन सब सत्संगियों के कर्मों का बोझ ले सकता है। क्या नामदान के समय ही? हुजूर ने फरमाया, हाँ, और बाद में भी यह क्रिया जारी रहती है। राय साहब, आपने मुझे एक ऐसे भेद को खोलने को मजबूर कर दिया है जो अब तक छिपा हुआ था। सुनिए, एक पूर्ण गुरु का नामदान केवल पवित्र नाम को जपना या दिव्य ध्वनि को सुनना मात्र ही नहीं है। दीक्षा के समय वे शिष्य की आत्मा की डोर को, जो काल से बंधी हुई होती है, खोलकर सतगुरु के आंतरिक चरणों में बाँध देते हैं। उसके बाद जैसे जैसे शिष्य की प्रीति और भक्ति बढ़ती जाती है, वैसे ही सतगुरु उस डोर को और ऊपर के मंडलों में बांधते जाते हैं। काल का मकाम या स्थान कंज कमल, यानी दोनों आँखों के बीच के बाईं ओर है और सतगुरु का दाहिनी ओर है। मरते समय नाम विहीन लोगों की आत्मा अपने आप काल के मुँह में पहुँच जाती है, मानो किसी स्प्रिंग से बंधी खींची आती हो। अगर नामदान का अर्थ केवल पाँच नाम का बताना ही होता तो ये काम एक दस वर्ष की लड़की भी कर सकती थी। लेकिन काल के मुँह से आत्माओं को निकालना आसान नहीं है। काल के फंदे से जीव का उद्धार केवल सतगुरु ही कर सकते हैं। राय साहब ने पूछा, हुजूर, एक सत्संगी को सचखंड पहुँचने में कितना समय लगता है? हुजूर ने जवाब दिया, इसके लिए कोई निश्चित नियम नहीं है। ये तो सत्संगी की प्रीति, प्रतीति, भक्ति, लगन और कोशिश पर निर्भर है। इसमें मालिक की दया मेहर और सत्संगी के अपने कर्मों का भी हाथ होता है।
मुझे ऐसे लोगों का भी पता है जिनकी सूरत नाम देते ही अंदर चली गई और अंतर में सतगुरु से साक्षात बातचीत की। दूसरी तरफ ऐसे भी लोग हैं जिनका ध्यान दस साल के बाद भी बाहर ही भटकता रहता है। ये तो केवल प्रेम प्यार का मार्ग है। अगर सत्संगी का अपने गुरु के प्रति प्यार है तो वो चाहे भजन सिमरन में ज्यादा समय ना दे पाया हो तो भी गुरु की कृपा उसे ऊपर के मंडलों में ले जाएगी, बशर्ते कि वो अपने ऊपर बुरे कर्मों का भार नहीं लादे जा रहा हो। लेकिन ये बात निश्चित है कि नाम की प्राप्ति के बाद कोई भी जीव मनुष्य योनि से नीचे की योनि में जाकर जन्म नहीं लेगा और नाम लिए हुए जीव को सचखंड पहुंचने में चार जन्मों से अधिक नहीं लगेंगे। सबसे बड़ी मुश्किल तो ये है कि मनुष्य जन्म की कीमत बहुत कम लोग समझते हैं और नतीजा ये होता है कि लोग अपनी जिंदगी बेकार के कामों में गंवा देते हैं। एक सत्संगी ने कहा, हुजूर, कभी-कभी महीनों तक ऐसा लगता रहता है कि जैसे शब्द कहीं गायब हो गया है। हुजूर महाराज जी ने उसे यकीन दिलाया, शब्द कभी बंद नहीं होता, वो तो हमेशा बिना रुके हमारे अंदर गूंज रहा है। अगर वो एक पल के लिए भी बंद हो जाए तो हम जिंदा नहीं रह सकते। शब्द धुन तो हमारी जीवन धारा है, ये हमेशा हमारे अंदर है, पर हमारा ध्यान बाहर दुनिया में इधर उधर भटकता रहता है, इसलिए हम इसे नहीं सुन पाते। हमारा मन बड़ा चंचल है, ये कभी निश्चल नहीं रहता। जब तालाब का पानी हिलता रहता है तो हम उसमें अपना चेहरा नहीं देख सकते, और अगर पानी में कीचड़ हो, पानी गंदला हो, तो वो एक और रुकावट बन जाता है। जब पानी स्थिर हो जाता है और कीचड़ पेंदे में जम जाता है तो निर्मल पानी में हमारा चेहरा दिखाई देने लग जाता है। इसी प्रकार जब मल, विक्षेप और आवरण रूपी लहरें जो हमारे मन को हमेशा चंचल बनाती रहती हैं, हट जाती हैं और हमारे हृदय का दर्पण निर्मल और पवित्र हो जाता है, तो उसमें आंतरिक रूहानी सुंदरता और शोभा झलकें देने लग जाती है। मन को निर्मल और पवित्र बनाने का ये काम सिमरन और भजन के द्वारा होता है। सत्संगी ने फिर अर्ज की, हुजूर, मैं रोज लगभग दो घंटे सिमरन को देता हूं, पर अंत में अपने आप को जहां का तहां ही पाता हूं। शायद मैं सिमरन सही रीति से नहीं कर रहा हूं। हुजूर ने फरमाया, सिमरन हमेशा मन की पूरी तवज्जो के साथ करना चाहिए, मानो आप एक दुश्मन पर तलवार का वार कर रहे हों।
गर्मी के महीनों में आपने पपीहे को स्वाति बूंद के लिए लगातार रट लगाते हुए सुना होगा। बगैर रुके वो लगातार रट लगाता रहता है, मीहा मीहा। बार बार घंटों तक वो यही रट लगाए जाता है। पपीहे से आपको सबक सीखना चाहिए। उसकी तरह ही आपका सिमरन भी घंटों तक लगातार बिना रुके चलता रहना चाहिए। अगर सिमरन करते समय मन बाहर भटकता है तो आप उसे जबान और होठों से सिमरन कर करके थका दीजिए। याद रखिए कि ये मन के साथ आपकी हमेशा चलने वाली एक जबरदस्त लड़ाई है। मालिक का प्यार ही इस लड़ाई को जीतने में सहायक होता है। सत्संगी ने फिर पूछा, यही तो समस्या है हुजूर, सतगुरु का प्यार कैसे पैदा किया जाए? हुजूर ने उत्तर दिया, मालिक के लिए प्यार पैदा करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप विश्वास और नम्रता के साथ भजन सिमरन में समय दें। जितने अधिक आप शब्द से जुड़ेंगे, उतने ही आप सतगुरु के नजदीक पहुंचेंगे और उनके लिए आपका प्यार उतना ही बढ़ता जाएगा। सरदार केसरा सिंह बोले, महाराज जी, श्री गुरु ग्रंथ साहब में गुरु साहिबान ने प्रेम की बड़ी महिमा गाई है। हुजूर महाराज जी ने फरमाया, और फिर भी बहुत कम लोग जानते हैं कि प्रेम क्या है। लोग सच्चे प्रेमी के चरणों की धूल तक भी नहीं पहुंचते। एक प्रेमी की गति अन्य सब अभ्यासियों की गति से कहीं ऊंची होती है। सरदार केसरा सिंह ने निवेदन किया, हुजूर, कृपा करके प्रेम के बारे में कुछ और खोलकर समझाइए। हुजूर ने फरमाया, प्रेम का मतलब है अपनी हस्ती को बिल्कुल मिटा देना। कबीर साहब कहते हैं, जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है हम नाही, प्रेम गली अति सांकरी, तामे दो ना समाही। पलटू साहब फरमाते हैं, सीस उतारे हाथ से सहज आशिकी नाही। सरदार केसरा सिंह ने कहा, हुजूर, ये बात पूरी तरह समझ में नहीं आई। हुजूर ने फरमाया, इसका मतलब यही है कि प्रेमी के लिए कोई भी कुर्बानी बहुत बड़ी नहीं है। एक सत्संगी ने पूछा, हुजूर, कैसी कुर्बानी? महाराज जी ने उत्तर दिया, प्रेमी को अपना तन, मन और धन सब कुछ प्रेम की वेदी पर कुर्बान कर देना पड़ता है। उसी सत्संगी ने पूछा, लेकिन किस तरह से हुजूर? हुजूर ने जवाब में फरमाया, मान लीजिए आप भजन में बैठे हैं और शरीर से रूह के सिमटाव के कारण आपके अंगों में दर्द होने लगता है। अगर आप दर्द की वजह से अभ्यास से उठ बैठते हैं तो आप सच्चे प्रेमी नहीं।
सच्चा प्रेमी अपने सतगुरु के स्वरूप की एक झलक मात्र के लिए इस तरह के हर दर्द को बर्दाश्त करेगा। मान लें आपको धन दौलत से प्यार है तो आपके लिए अंतर के द्वार नहीं खुलेंगे। परमात्मा के प्यार के सामने आपके हृदय में बसे हुए दूसरे सब प्यार खत्म हो जाने चाहिए। सच्चा प्रेम मन की सारी मलिनताओं को भस्म कर देता है। वो मन मंदिर को साफ करके मालिक के बिराजने के लायक बना देता है। निष्काम भक्ति और निर्मल प्रीति ही वो सीढ़ी है जो हमें सीधे मालिक के महल तक पहुंचाती है। प्रेम किसी भी प्रकार के कायदे कानून को नहीं जानता। प्रेम बनिए की दुकान नहीं है। वो नफे नुकसान का हिसाब किताब नहीं जानता। शायद आप लोग दूध बेचने वाली उस लड़की की कहानी जानते होंगे जो एक आने में एक पाव दूध बेचा करती थी। खरीदार आते, आना देते और पाव भर दूध लेकर चले जाते। लेकिन जब उसका प्रेमी आया तो वो सब हिसाब और नाप तोल भूल गई और उसके बर्तन में पाव पर पाव दूध उड़ेलती गई। उसकी मां ने इस पर लड़की को झिड़का कि क्या इस तरह दूध लुटाया जाता है। लड़की ने जवाब दिया, मां, जिसे मैं प्यार करती हूं उसके साथ हिसाब कैसे रख सकती हूं? क्या तुम नहीं जानती कि प्रेम सब हिसाब किताब भूल जाता है? अगर हम परमात्मा से सच्चा प्यार करेंगे तो वो भी हमारे लेन देन का लेखा भूल जाएगा। हुजूर ने फिर फरमाया, रामचरितमानस की रचना करने वाले प्रसिद्ध संत गोस्वामी तुलसीदास की जवानी की एक कहानी है। उनकी नई नई शादी हुई थी। वे अपनी पत्नी से इतना प्यार करते थे कि एक दिन के लिए भी उसका वियोग बर्दाश्त नहीं कर पाते थे। एक बार उनकी पत्नी को कुछ दिन के लिए बाहर जाना पड़ा, पर उसी दिन उसे वापस बुलाना पड़ा क्योंकि उसके चले जाने के कुछ घंटे बाद ही वे बीमार पड़ गए। उसके बाद उनकी पत्नी उनके बिना कहीं बाहर नहीं जाती थी। लेकिन एक बार ऐसा अवसर आया कि उसे अपने मायके जाना पड़ा, जो वहां से कुछ मील दूर एक गांव में था। तुलसीदास को विरह वेदना सताने लगी। उनसे रहा ना गया और वे पैदल ही अपने ससुराल की ओर चल पड़े। इस पर पंडित केवल कृष्ण हंस पड़े। हुजूर महाराज जी ने मुस्कुराते हुए उनकी ओर देखा और बोले, घायल की गति घायल ही जान सकता है। प्रेमी लोग तो इससे भी ज्यादा बेहुदा बातें कर चुके हैं। सुनिए आगे क्या हुआ। रास्ते में एक छोटी नदी पड़ती थी। जब वे नदी के किनारे पहुंचे तो रात हो चुकी थी और नदी बाढ़ पर थी।
ऐसे खतरनाक समय में कोई भी नाव वाला चौगुनी मजदूरी देने पर भी जान जोखिम में डालने को तैयार नहीं था। लेकिन प्रेमी कभी हिम्मत नहीं हारते। वे एक लकड़ी का कुंदा या एक खाली पीपा खोजने लगे ताकि उसके सहारे नदी पार की जा सके। पर उन्हें ऐसी कोई चीज़ ना मिली। इसलिए नदी को तैरकर पार करने के लिए वो उसमें उतर पड़े। थोड़ी देर बाद उन्हें उतार की ओर बहता एक मुर्दा दिखाई दिया और उसके सहारे वे नदी पार कर गए। जब वे अपने ससुराल पहुँचे तो आधी रात हो चुकी थी और घर के सब खिड़की दरवाजे बंद थे। वे घर के चारों ओर अंदर जाने के किसी मार्ग की तलाश में घूमने लगे, लेकिन कोई रास्ता ना दिखाई दिया। थक कर वे अपनी पत्नी के कमरे की खिड़की के नीचे जा बैठे। वो खिड़की दूसरी मंजिल के कमरे की थी। वहाँ बैठकर पत्नी का ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए वे खांसने लगे और तरह तरह की आवाज़ें करने लगे। वहाँ बैठे बैठे वे ऊपर छत पर पहुँचने का कोई उपाय सोच ही रहे थे कि उन्हें कुछ सरसराहट की आवाज़ सुनाई दी, मानो कोई ऊपर से रस्सी लटका रहा हो। देखने पर मालूम हुआ कि एक बड़ी रस्सी नीचे की तरफ़ लटक रही है और उसकी मदद से वे अपनी पत्नी के कमरे में पहुँच गए। उन्होंने वहाँ पहुँचने पर रस्सी की मदद पहुँचाने के लिए अपनी पत्नी को धन्यवाद किया। कैसी रस्सी? उसने आश्चर्य के साथ पूछा। पति ने कहा, क्या ऊपर चढ़ने के लिए रस्सी तुमने नहीं लटकाई थी? पत्नी ने जवाब दिया, नहीं, मैंने कोई रस्सी नहीं लटकाई। उसके बाद वे दोनों उस दीवार की ओर गए तो देखा वहाँ एक बड़ा सांप लटक रहा था, जिसे प्रेम में विभोर तुलसीदास रस्सी समझ बैठे थे। उसके बाद उन्होंने पत्नी को बताया कि रास्ते में नदी बड़े वेग में थी और उन्होंने एक मुर्दे के सहारे नदी पार की। इस पर उनकी पत्नी ने कहा, हे प्राणनाथ, इस प्यार का दसवां भाग भी अगर आप परमात्मा के लिए पैदा कर लेते तो वो आपके लिए मुक्ति के द्वार खोल देता। आप मेरे अंदर ऐसा क्या देख रहे हैं? मैं तो महज एक गंदगी से भरा हाड़ मांस का पुतला हूँ। अपने प्रेम की लगन को प्रभु की ओर लगाइए ताकि हम दोनों इस भव सागर से पार हो जाएँ। उस अनपढ़ लड़की के इन सीधे सरल शब्दों ने तुलसीदास की आँखें खोल दी और उनकी ज़िंदगी ही बदल दी। वे अपनी पत्नी के चरणों में झुककर बोले, हे देवी, तुमने मुझे ज्ञान दिया है। परमात्मा तुम पर कृपा करे। तुम मेरी सच्ची गुरु हो। ये कहकर उन्होंने अपनी पत्नी से विदा ली और परमात्मा की खोज में निकल पड़े। सरदार केसरा सिंह ने पूछा, ये सच्ची घटना है या केवल कहानी ही है? हुजूर महाराज जी ने जवाब दिया, तुलसीदास की जीवनी लिखने वाले लगभग सब लोगों ने इसका वर्णन किया है।